ओम नमस्यवा हरहर महादेव दोस्तों सभी का स्वागत है सनातन सार यूटूब चैनल पर दोस्तों सावन का माह शुरू होने वाला है और इस बार सावन का माह दुरलब योग में हो रहा है शुरू और भगवान सीव को अत्यन्त पिरिये भगवान भोले नात की किर्पा पाने के लिए सावन का माह अत्यन्त ही सुब होता है और भगवान भोले नात अपनी किर्पा द्रश्टी अपने भगतों पर रखते हैं भगतों की सभी मनों कामनाई पुर्ण करते हैं और दोस्तो भगवान सिव को परसन करने के लिए आख घतूरा जल से अभिसेक, दूद से अभिसेक, दही से अभिसेक जरूर करना चाहिए दोस्तो सावन शुरू होने से पहले आपको ये एक उपाय अवश्य कर लेना है क्योंकि ये उपाय आप करोगे आपके जीवन के अंदर कभी भी कोई कष्ट नहीं आएगा कहते हैं कि काला धगा जीवन में आने वाले कष्टों को रोक देता है जीवन में कोई भी कष्ट नहीं आने देता है और सावन के महिने से पहले अगर आपने ये काले धगे का उपाई कर लिया तो आपके जीवन के चार सांद लग जाएंगे आपकी जिन्दगी भी कुसहाल रोसन बन जाएगी तो दोस्तों आपको सावन सुरू होने से पहले सरीर के इस अंग पर काला धागा बांध लेना है। फिर देखना भगवान भोलेनात की किरपा आपकर कैसे बरस्ती है। आपके जीवन के समस्त कारिये पुर्ण होते हैं। आपके जीवन में आने वाली समस्त रुकावटें दूर होती हैं। और जीवन कसी खुशी से चलने लग जाता है। आपको करना क्या है। रेशमी या सुती काला धागा लेकर किसी भी सनिवार को भेरव मंदिर जाएं। इसके बाद उस धागे में छोटी छोटी नो गांठे लगाए। और ध्यान रखें जब आप गांठे लगा रहे हो उस समय आप अपनी नो मनोकामनाएं बोलते जाएं। क्योंकि इस उपाई से नो मनोकामनाएं पुर्ण होगी तो नो गांठे लगाकर भेरव मंदिर जी का सिंदूर है वो गांठों के उपर लगा दे नो बार। वेश करते हो उस मैन गेट के उपर बांद दे आपके घर के अंदर कभी भी किसी जीज की कमी नहीं होगी। अगर घर के अंदर जादू टोना किया हुआ आपको महसूस हो रहा है वो भी दूर होता है। չड़ के सदश्यों पर किसी की बुरी नजर नहीं लगेगी। तो आप हावन शुरू होने से पहले करें और घर के इस जगह बांद दें एक दागा समस्त समस्याओं का समाधान हो जाएगा दोस्तों चेनल पर नए हैं तो चेनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना कमेंट में हर हर महादेव अवस्य लिखना ओम नमस्य वाहर हर महादेव